Cleanest city of India Surat. Diamond city of India Surat. Eighth largest city of India in terms of population Surat. Surat Surat Surat. Surat ये एक सिटी है गुजरात में जो कि फेमस है काफ़ी सारी चीज़ों के लिए, जिसके बारे में आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। So guys, my name is Tejasvi and welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको लेके जाने वाली हूँ सूरत में एंड मैं आपको बताने वाली हूँ things to do in Surat, वो भी एक दिन में। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सूरत जाने के कई सारे वेज हैं, लाइक आप ट्रेन से जा सकते हो, सूरत रेलवे स्टेशन आपको उतरना है, प्राइवेट एसी बसेस होती है सूरत जाने के लिए, आप उससे भी जा सकते हो और आप आपके प्राइवेट व्हीकल से जा सकते हो। अब जो लोग ट्रेन या फिर बसेस से जा रहे हैं उनको सूरत घूमने के लिए मैं एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन बताने वाली हूँ बाइक रेंटिंग का। तो सूरत रेलवे स्टेशन के पास ही में बाइक रेंटिंग सर्विस है जो कि आपको बाइक देती है फॉर वन डे, कुछ अराउंड थ्री फिफ्टी रुपीज़ उनका कॉस्ट होता है। एज़ पर सीज़न वो चेंज भी होता होगा, तो वो आप उनको कॉल करके पूछ लेना। मैं उनका जो भी कॉन्टैक्ट डिटेल्स वगैरह है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो अब सूरत में आके आप सबसे पहले जा सकते हो ऑथेंटिक ब्रेकफास्ट करने श्रीजी लच्चो शॉप में। यहाँ पर लच्चो नाम का एक डिश मिलता है जो कि यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा फेमस है, ये आप देख सकते हो। इसके साथ हमें एक ग्रीन कलर का चटनी एंड कुछ कांदा देते हैं एंड इसका टेस्ट जो है वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। ये जो ग्रीन चटनी ये आपको देख के ऐसे लग रहा होगा कि स्पाइसी है, बट नहीं, इसमें बहुत ही एक स्वीट ऐसा बहुत ही मस्त टेस्ट है। तो अगर आप ये तीनों का कॉम्बिनेशन खाओगे तो आपको ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो ये जो शॉप है ये काफ़ी ज़्यादा फेमस शॉप है। यहाँ पर अगर आप अर्ली मॉर्निंग आओगे तो यहाँ पर बड़ी बड़ी लाइन होती है लच्चो खाने के लिए। तो इतने सारे लोग अगर यहाँ पर लच्चो खाने के लिए आते हैं तो उससे ही पता चलता है कि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है एंड बहुत फेमस भी है। सो आफ्टर ईटिंग लच्चो आप जा सकते हो फर्स्ट पॉइंट की तरफ, that is Sardar museum. Sardar museum ये काफ़ी बड़ा म्यूज़ियम है। यहाँ पर काफ़ी सारे साइंस एग्जिबिट्स वगैरह रखे गए हैं। अंदर ही यहाँ पर प्लानिटेरियम वगैरह भी है। यहाँ पर एंटर करने के चार्जेस कुछ around two hundred rupees per person है। तो आप ये पूरा एक्सप्लोर कर सकते हो। इसे पूरा एक्सप्लोर करने में कुछ around two to three hours लगते हैं अगर आप आराम से एकदम देखोगे तो। तो अगर आपको इंटरेस्ट है कुछ साइंस एग्जिबिट्स वगैरह देखने में तो आप ये प्लेस पर जा सकते हो।
आफ्टर म्यूजियम आप जा सकते हो जगदीश चंद्र बोस एक्वेरियम में। ये एक बहुत ही बड़ा एक्वेरियम है, आपको अंदर फ्री पार्किंग मिल जाएगी एंड यहाँ पर एंट्री करने के चार्जेस है हंड्रेड रुपीज़ पर पर्सन। अब यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ ऐसा क्या है एक्वेरियम देखने के लिए, तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये आज तक का मैंने देखा हुआ बहुत ही अलग एक्वेरियम था एंड काफ़ी बड़ा भी था। अलग इसलिए था ये मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊँगी। इस एक्वेरियम में काफ़ी सारे अलग अलग फ़िश मुझे देखने मिले एंड मरीन फ़िश भी देखने मिले एंड मरीन फ़िश में मुझे यहाँ पर शार्क देखने मिला जो कि एकदम बड़े से टैंक में एंड अंधेरे में रखा था एंड अंधेरे होने के कारण मुझे उसका वीडियो जो है वो प्रॉपरली लेने नहीं मिला, बट आप जाके यहाँ पर शार्क्स जो है वो देख सकते हो। एंड उसी के साथ मैंने और भी कई सारे फ़िश देखे, fresh water fish, marine water fish and उन्हें एकदम प्रॉपरली क्लीन टैंक में रखा गया था। तो अगर आपको फ़िश वगैरह देखना पसंद है, एक्वेरियम पसंद है, तो ये एक बहुत ही अमेजिंग एक्वेरियम है। भले इसका चार्जेस जो है वो हंड्रेड रुपीज़ पर पर्सन है, बट बहुत ही ज़्यादा वर्थ है because normally ऐसे शार्क्स वगैरह देखने नहीं मिलते हैं एंड यहाँ पर आके शार्क्स देखने मिले तो मुझे ये हंड्रेड रुपीज़ जो है वो एकदम वर्थ लगे। अब आफ्टर वॉचिंग एक्वेरियम आप जा सकते हो आपका लंच करने। काफ़ी सारे अलग अलग रेस्टोरेंट्स हैं यहाँ पर जहाँ पर आपको गुजराती थाली अगर आप लोगे तो वो आपको बहुत ही अमेजिंग मिल जाएगी। एज आप गुजरात में हो तो आप गुजराती थाली एक बार ज़रूर यहाँ पर आके ट्राई करना। अब आफ्टर डूइंग your lunch आप जा सकते हो sarthana nature park and zoo में। यहाँ पर आपको बाहर रोड साइड ही फ्री पार्किंग जो है वो मिल जाएगा एंड यहाँ पर अंदर एंटर करने के चार्जेस है only thirty rupees per person. तो आप टिकट लेके चलेंगे अंदर। ये ज़ू भी बाकी ज़ू की तरह ही है, नॉर्मल एक ज़ू है। यहाँ पर काफ़ी मैंने अलग अलग एनिमल्स देखे, लाइक ऑटर देखा, then tiger देखे जो कि बहुत ही हेल्दी थे बट वो रेस्ट कर रहे थे, then lion देखा मैंने एंड उसके साथ और भी कई सारे एनिमल्स यहाँ पर रखे गए। ऑल्सो यहाँ पर अलग अलग टाइप के बर्ड्स वगैरह भी हमें देखने मिले। ये पूरा ज़ू घूमने में कुछ अराउंड वन और टू आवर्स आपको लगेंगे। यहाँ पर अंदर ही canteen, then washroom, drinking water ये सब अवेलेबल है। तो अगर आपने लंच नहीं किया होगा तो आप यहाँ पर कैंटीन में आके कुछ थोड़ा बहुत स्नैक्स वगैरह जो है वो भी खा सकते हो। आफ्टर सरथाना ज़ू आप जा सकते हो आपके डे का ब्यूटीफुल सनसेट देखने डुमस बीच। ये सूरत सिटी से कुछ around twenty to twenty one kilometres की दूरी पर है, बट यहाँ पर जाने का जो रास्ता है वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। रास्ते में ही आपको सूरत एयरपोर्ट भी देखने मिलेगा।
सो गाइज, ये है Dumas beach, black sand beach है ये एंड लो टाइड के कारण पानी जो है वो काफ़ी अंदर तक गया है। एंड यहाँ पर आप ये जो इतने सारे आप लोग देख रहे हो वो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ सनसेट एंजॉय करने के लिए आए हैं। तो आप भी यहाँ पर आ सकते हो। यहाँ पर काफ़ी सारे एक्टिविटीज़ भी है, लाइक कैमल राइड है, then horse ride है, ट्रैम्पोलिन वगैरह है, then खाने के कुछ स्टॉल्स है जहाँ पर आप सनसेट देखते देखते खाने का मज़ा भी ले सकते हो। Then यहाँ पर एक सुंदर सा मंदिर भी है जहाँ पर आप जा सकते हो। अब आफ्टर एंजॉइंग your sunset आप बीच से रिटर्न आते टाइम मैं आपको एक और प्लेस के बारे में बताऊंगी जहाँ पर आप जाना बिल्कुल भी मिस मत करना एंड उस प्लेस का नाम है A one cocoa. So guys, ये है वो शॉप ए वन कोको। यहाँ पर कोको बहुत ही अमेजिंग मिलता है। सबसे पहले वो ग्लास में क्रश्ड आइस डालते हैं एंड उसके ऊपर वो कोको डालते हैं एंड उसे मिक्स करके हमें पीने के लिए देते हैं। बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग था इसका टेस्ट। अगर आपको भी चॉकलेट वगैरह पसंद है तो आप यहाँ पर आके ये कोको एक बार ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही डिफरेंट है ये, चॉकलेट मिल्कशेक की तरह भी नहीं है, बहुत अलग टेस्ट है एंड बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग भी है। तो ये पूरा सूरत घूमते time end of the day ये कोको पीना बिल्कुल भी मत भूलना, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा ये। सो गाइज़, ये था video on things to do in Surat. इस वीडियो में मैंने कई सारी चीज़ें बताई है, then places बताई है जहाँ पर आप घूमने जा सकते हो, वो भी वन डे में। अब इसके अलावा यहाँ पर और भी कुछ प्लेसेस है like Surat Fort, Surat Castle, Dutch Garden, lake view garden, जहाँ पर आप जा सकते हो। बट इनमें से कुछ प्लेसेस जो थी वो अंडर मेंटेनेंस थी तो उसके कारण बंद थी, मुझे विज़िट करने नहीं मिली। पर आप जब भी जाओगे तो ये प्लेसेस भी ज़रूर विज़िट करना। एंड उसी के साथ अगर आपको आज का मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर भी ज़रूर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करने मत भूलना। एंड आपका जो भी डाउट होगा वो नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछना। By that time keep travelling with Tejasvi.